Hello student, welcome to Equator Academy Dehradun. और आज हम लोग जो है इस वीडियो के थ्रू एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक ले रहे हैं जो कि आपके प्रीलिम्स और मेंस दोनों के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और अ, किसी भी फॉर्मेट में आ सकता है, और वो है आपका टॉपिक President Rule. तो President Rule एक जो सिंपल हम पढ़ते हैं वो है आर्टिकल 356। तो एक क्वेश्चन जो आपका आता है कि President Rule जो है वो किस आर्टिकल में आपका आता है, तो आपने टिक करके आना है 356 में आना है, ठीक है। लेकिन वहीं पे आर्टिकल 355 जो है उसका भी रिलेशन President Rule से है, और वो क्या है, तो आर्टिकल 350 क्या, अ, 355 क्या कहता है, it impose a duty on the centre to ensure that the government of every state is carried on in according with the provision of the constitution. यानी कि 355 ये कहता है सेंटर गवर्नमेंट को कि जो भी आपके 28 स्टेट्स गवर्नमेंट हैं वो अकॉर्डिंग टू दी कॉन्स्टिट्यूशन ही क्या करेंगी, अपने काम करेंगी। यानी कि कोई भी ऐसा काम नहीं करेंगे जिससे ये लगे कि वो आउट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन या, या अनकॉन्स्टिट्यूशनल जो ऑर्डर्स हैं या बिल्स हैं या आपके एक्टिविटीज हैं वो कर रहे हैं, ठीक है। तो ये 355 सेंट्रल गवर्नमेंट को क्या कर देता है, इस काम के लिए इंश्योर कर देता है, यानी इस काम की क्या दे देता है, एक तरीके से ड्यूटी दे देता है, ठीक है। अब यहां पर क्या दूसरी बात कही है, it is the duty in performance of the with the centre take over the government of state under article 356 in the failure of the constitutional machinery. यानी कि 355 आर्टिकल और 356 आपस में लिंकअप है। 355 ये कहता है कि ये सेंटर की ड्यूटी है कि वो स्टेट को देखे कि वो कॉन्स्टिट्यूशनल के अकॉर्डिंग ही बिहेव कर रहा है कि नहीं कर रहा है, और अगर नहीं कर रहा है तो 356 के तहत वहां पे क्या इंपोज कर दे, President Rule इंपोज कर दे, या जिसी को क्या कहा गया है स्टेट इमरजेंसी कहा गया है वो इंपोज कर दे, या इसी को एक और वर्ड यूज किया गया है कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी इंपोज कर सकता है। तो यहाँ आपको दो आर्टिकल्स और उनका रिलेशन मुझे लगता है समझ में आ रहा होगा। 355 सेंटर को ये ड्यूटी देता है और अगर वो ड्यूटी सेंटर निभाता है और उसको लगता है कि स्टेट परफॉर्म नहीं कर रहा है तो 356 के तहत स्टेट इमरजेंसी स्टेट्स में इम्पोज की जा सकती है, ठीक है। अब अगला आता है कि जो ये President Rule है अंडर द आर्टिकल 356 उसके जो क्लियर दो ग्राउंड्स हैं वो कौन से हैं, ठीक है, जो कि 356 में जो है इटसेल्फ भी मेंशन है और साथ ही साथ आर्टिकल 365 में भी मेंशन है, एंड इन आर्टिकल 365, ठीक है।
तो पहला जो एक ग्राउंड है वो है आपका क्या कि on the basis of the report of the governor the president can impose the President Rule. ठीक है, ये ग्राउंड कैसे हो सकता है? क्योंकि गवर्नर को ऐसा लगता है कि वहाँ पे जो स्टेट गवर्नमेंट है वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल एक्टिविटी कर रहा है। बार बार मेरे इस वर्ड पे ध्यान जरूर रखना, एग्जाम में बहुत कंफ्यूज करते हैं। ठीक है, और उसके बाद आ, दूसरा रीजन ये हो सकता है कि स्टेट मशीनरी जो है वो फेल हो जाए, जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोमिसेस किए गए हैं सिटीजन से वो डिलीवर करने में। ठीक है, तो ये दो चीजें बच्चों आपको ध्यान रखनी है, अक्सर आपके एग्जाम में आती हैं। अब बात की जाए कि जब भी किसी स्टेट में President Rule इम्पोज किया जाता है अंडर द आर्टिकल 356, दो ग्राउंड्स मैं आपको बता चुका हूं, तो लिखा क्या हुआ है, the President Rule must approve by both the houses of parliament, यानी कि Lok Sabha and Rajya Sabha, within the period of 2 month from the date of its issue. यानी कि मान लीजिए आज अगर मान लीजिए जैसे 4 सितंबर है और आज अगर आ, किसी एक स्टेट में मान लीजिए हिमाचल में अगर President Rule इम्पोज होता है तो 2 महीनों के अंदर अंदर विद इन 2 मंथ्स पार्लियामेंट में ये पास होना जरूरी है। अब अगर आपका एक और क्वेश्चन आपके दिमाग में आना चाहिए कि पार्लियामेंट तो इस समय सेशन में है नहीं, जैसे आज हम 4 सितंबर की बात करें तो इस समय जो हमारा मानसून सेशन था, ठीक है, अब उसके बाद सीधा कहाँ आएगा, विंटर सेशन में आएगा, जो बीच का गैप हो गया। तब क्या होगा? तब ये होगा जो अगला रूल कहता है कि अभी आ, आपका कैरी ऑन होता रहेगा, लेकिन जैसे ही सेशन बैठेगा यानी कि विंटर में विद इन 1 मंथ पास करना जरूरी है। ठीक है, फिर बात करें if the President Rule approve both the houses of parliament, यानी कि लोकसभा और राज्यसभा में पास होता है, the President Rule continue for 6 months. ठीक है, it can be extended for maximum period of 3 years with approval of parliament every 6 month, यानी कि हर छः छः महीने पे आपको उसको लगातार क्या करना पड़ेगा, बढ़ाना पड़ेगा, और मैक्सिमम लिखा हुआ है कि 3 मंथ्स तक आप कर सकते हैं, ओ सॉरी 3 इयर्स तक आप ऐसा कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये कुछ आपके President Rule के फॉर्मेट थे जो मुझे लगा प्रीलिम्स में आपके आ सकते हैं। इसकी तैयारी करते रहिए, और अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को, और कमेंट कीजिए आपको ये वीडियो कैसा लगा।